हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल GK रेवोल्यूशन में। हमारी जो सीरीज़ चल रही थी टॉप previous yr gk की, उसका भाग आज तीसवां है, जिसमें हम महत्वपूर्ण पचास क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए उसको शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है आज का, संविधान में संशोधन करने की प्रक्रिया किस देश के संविधान से ली गई है? तो हमारे संविधान में जब भी कोई भी संशोधन किया जाता है तो वह तीन सौ अड़सठ आर्टिकल के तहत किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तीन सौ अड़सठ आर्टिकल के तहत, और भाग 20 में इसके बारे में प्रावधान है। और दक्षिण अफ्रीका के संविधान से यह प्रोविज़न लिया गया है कि संशोधन करने की प्रक्रिया कैसे होगी। ठीक है, और हमारे संविधान में कौन-कौन सी चीज़ें किस किस देश के संविधान से ली गई है उसका यहाँ पर एक छोटा सी लिस्ट देख लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, सबसे पहला आता है नीति निर्देशक तत्व। तो यह आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। आयरलैंड के संविधान से हमने ये भी लिया है कि राज्यसभा में बारह सदस्यों को मनोनीत किया जाएगा राष्ट्रपति के द्वारा, तो ये भी आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। दूसरा है मौलिक अधिकार। तो मौलिक अधिकार अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। ठीक है, मौलिक कर्तव्य जो है ये है यूएसएसआर, यानी कि जो रूस है, वर्तमान रूस, पहले सोवियत संघ इसका नाम था, अभी वर्तमान रूस है, उसके संविधान से लिए गए हैं मौलिक कर्तव्य। पंचवर्षीय योजनाएँ जो हैं ये भी रशिया के संविधान से ली गई हैं। जो आपातकाल उपबंध है यहाँ जर्मनी के संविधान से लिए गए हैं। ठीक है, और एकल नागरिकता के बारे में जो भी प्रणाली है हमारी वो ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। और संसदीय कार्य प्रणाली जो है हमारी वो भी ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। अगला क्वेश्चन है हमारा, बेहोशी के लिए किस नोबल गैस का प्रयोग किया जाता है? तो बेहोशी के लिए जेनॉन जो नोबल गैस है उसका प्रयोग किया जाता है। इसे स्ट्रेंजर गैस भी कहते हैं। कई बार ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि स्ट्रेंजर गैस किसे कहते हैं, तो जेनॉन को कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो सीपीआई की स्थापना जो थी, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना उन्नीस सौ पच्चीस में की गई थी। ठीक है, और जो दूसरी पार्टी थी मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी, यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया और मार्क्सवादी, इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी। ठीक है, उन्नीस सौ चौंसठ में सीपीआई का विभाजन हो गया था, जिससे मार्क्सवादी कमेटी यहाँ ये कम्युनिस्ट पार्टी बनी थी। चौथा प्रश्न है आज का, प्रसिद्ध हस्त हस्तशिल्प मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? तो देखिए हस्तशिल्प मेला जो है यह फरीदाबाद में आयोजित किया जाता है, जो कि हरियाणा में स्थित है। ठीक है, सूरजकुंड झील के पास। कई बार क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लेता है कि सूरजकुंड झील कहाँ स्थित है, तो यह फरीदाबाद हरियाणा में स्थित है और इसी के तट पर हस्तशिल्प मेला लगता है। ठीक है, भारत का सबसे बड़ा थर्मल पावर प्लांट कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा थर्मल पावर प्लांट है Vindhyachal thermal thermal power plant, जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब आया था? तो उप-, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम यानी कि कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट जो था यह उन्नीस सौ छियासी में पारित हुआ था।
मूगा किस राज्य से संबंधित है? तो मूगा सिल्क जो है यह असम राज्य से संबंधित है, मूगा सिल्क। ग्रेफाइट किसका अपरूप है? तो ग्रेफाइट जो है एक एलोट्रॉप है कार्बन का। किस अनुच्छेद के तहत उच्च न्यायालय रिट जारी करता है? तो जैसे आप लोगों को पता होगा कि हमारे संविधान में पांच प्रकार की रिट होती हैं, ठीक है, और इनको उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट जारी करता है अनुच्छेद 226 के तहत, जबकि जो सुप्रीम कोर्ट होता है उच्चतम न्यायालय वह आर्टिकल 32 के तहत करता है, ठीक है। आर्टिकल 32 को ही बी आर अंबेडकर ने भारत के संविधान की आत्मा और हृदय कहा था, ठीक है। संवैधानिक सुलह का, संवैधानिक सुधारों का इसको क्या कहते हैं, उपचार भी इसको कहा जाता है, ठीक है, संवैधानिक उपचारों के। अगला है, प्रथम भारतीय आईएएस ऑफिसर कौन थे? तो पहले भारतीय आईएएस ऑफिसर थे सत्येंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। कई बार पूछता है कि आईसीएस की परीक्षा पास करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो इंडियन सिविल सर्विसेज की परीक्षा पास करने वाले पहले भारतीय थे सत्येंद्रनाथ टैगोर। और अगर पहले महिला पूछे तो वो थी ईशा बसंत जोशी। गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो गिर राष्ट्रीय उद्यान जो है यह जूनागढ़ में स्थित है, जो कि गुजरात में आता है, ठीक है। किस एथलीट को ढींग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है? तो देखिए ढींग एक्सप्रेस किसको कहते हैं? हिमा दास को कहते हैं। जैसे फ्लाइंग सिख किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है मिल्खा सिंह को। ऐसे ही ढींग एक्सप्रेस कहा जाता है हिमा दास को। महात्मा गांधी ने किस एकमात्र सम्मेलन में कांग्रेस की अध्यक्षता की थी? तो महात्मा गांधी ने 1924 के बेलगाम सम्मेलन में कांग्रेस की अध्यक्षता की थी एकमात्र बार, ठीक है। और बेलगाम कहाँ स्थित है? कर्नाटक में यह स्थित है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्र गोफ्तार समाचार पत्र के संपादक कौन थे? तो राष्ट्र गोफ्तार जो समाचार पत्र था इसके संपादक थे दादा भाई नौरोजी, ठीक है। इन्हें grand old man of India भी कहा जाता है और ब्रिटिश संसद में चुने जाने वाले ये प्रथम भारतीय थे, ठीक है। और धन निकासी का सिद्धांत जो था वो भी इन्होंने ही दिया था। अब तक राष्ट्रीय आपातकाल कितनी बार लगाया जा चुका है? तो अब तक राष्ट्रीय आपातकाल कुल तीन बार लगाया जा चुका है। पहली बार उन्नीस सौ बासठ में भारत चीन युद्ध के दौरान लगाया गया था। दूसरी बार भारत पाक युद्ध के दौरान जब उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था, इसी युद्ध में बांग्लादेश का निर्माण हुआ था। और तीसरी बार लगाया गया था आंतरिक जो अशांति के कारण हुआ था उन्नीस सौ पचहत्तर में, ठीक है, इंदिरा गांधी के द्वारा लगाया गया था उन्नीस सौ पचहत्तर से सतहत्तर तक। भारत में अंग्रेजों द्वारा निर्मित पहला किला कौन सा था? तो भारत में अंग्रेजों के द्वारा निर्मित सबसे पहला किला था सेंट जॉर्ज, जो कि मद्रास में स्थित है। पौधों की वृद्धि को किससे मापा जाता है? तो पौधों की वृद्धि को मापने के लिए क्रेस्कोग्राफ का एक क्रेस्कोग्राफ नाम का एक डिवाइस आता है, उससे इसको मापा जाता है, जिसके आविष्कारक कौन है? जेसी बोस, यानी कि जगदीश चंद्र बोस ने क्रेस्कोग्राफ की इन्वेंशन किया था। लेंस की क्षमता किसमें मापी जाती है? तो लेंस की क्षमता जो होती है डायोप्टर में मापी जाती है। मांड संगीत किस राज्य से संबंधित है? तो देखो कंफ्यूज नहीं होना है, जो मांड है यह राजस्थान का है और एक और गीत आता है मांडो, ठीक है, यह गीत गोवा का है, ठीक है फ्रेंड्स।
लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम किसकी आत्मकथा है? तो लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम यह नेल्सन मंडेला की आत्मकथा है। भारतीय ओलंपिक समिति की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय ओलंपिक समिति की स्थापना 1927 में हुई थी, ठीक है। नागार्जुन बांध किस नदी पर स्थित है? तो नागार्जुन बांध जो है यह कृष्णा नदी पर स्थित है, आंध्र प्रदेश में। महाभारत के फारसी अनुवाद को क्या कहते हैं? तो महाभारत के फारसी अनुवाद को राजमनामा कहा जाता है और अकबर के काल में इसका फारसी अनुवाद किया गया था। पानी में किस तत्व की अशुद्धि के कारण कैंसर होता है? तो पानी में किस तत्व की अशुद्धि से कैंसर होता है? आर्सेनिक। आर्सेनिक की जो अशुद्धि होती है उसके कारण कैंसर होता है। संस्कृत भाषा के महान उपन्यास कादम्बरी किसकी रचना है? तो कादम्बरी जो रचना है यह बाणभट्ट की है। विश्व विकास रिपोर्ट कौन जारी करता है? तो विश्व विकास रिपोर्ट जो है वह आईबीआरडी, ठीक है, इसके द्वारा जारी किया जाता है। आईबीआरडी की फुल फॉर्म होती है international bank for research and development, ठीक है फ्रेंड्स। अगला क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुरस्कार कब से दिया जाता है? तो द्रोणाचार्य पुरस्कार खेल प्रशिक्षकों को यानी कि जो कोचेस होते हैं उनको दिया जाता है। उन्नीस सौ पचासी से ये दिया जाता है। कई बार इसमें दी जाने वाली इनामी राशि को भी पूछ लिया जाता है, तो पाँच लाख रुपए इसमें दिए जाते हैं। एनसीपी की स्थापना कब हुई थी? यानी कि जो नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी है, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, इसकी स्थापना 25 मई उन्नीस सौ निन्यानवे को हुई थी और इसके जो मुख्य संस्थापकों में से एक थे वो थे शरद पवार, जो इसके वर्तमान अध्यक्ष भी हैं। जनगण मन किस भाषा के शब्द हैं? तो जनगण मन जो है यह बंगाली भाषा के शब्द हैं। जब रविंद्रनाथ टैगोर ने भारत के राष्ट्रगान की रचना की थी तो उन्होंने उसको मूल बंगाली में उसको उन्होंने लिखा था, ठीक है। जबकि हिंदी भाषा में इस, इस गान को 14 जनवरी 1950 में अपनाया गया था। संपूर्ण क्रांति नामक आंदोलन किसके द्वारा चलाया गया था? तो संपूर्ण क्रांति जो आंदोलन चलाया गया था यह जयप्रकाश नारायण के द्वारा चलाया गया था। इन्हें लोकनायक के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है, लोकनायक इनको कहा जाता है। इनको जब 1970 को जो दौर था, जब इंदिरा गांधी यहाँ पर अपने पीक में थी बिल्कुल ही, तो उनके विरुद्ध इनको नेतृत्व करने के लिए जाना जाता है। भारत के समुद्र तट की कुल लंबाई कितनी है? तो भारत की अगर समुद्र तटों की लंबाई की बात करें तो वह है पिचहत्तर सोलह दशमलव छः किलोमीटर, ठीक है, साढ़े सात किलो, साढ़े सात हज़ार किलोमीटर लगभग आप इसको बोल सकते हो। अगर मुख्य भूमि का पूछे तो मुख्य भूमि की लगभग इकसठ सौ किलोमीटर है, ठीक है फ्रेंड्स। सबसे लंबी तटरेखा गुजरात की है, सबसे छोटी तटरेखा गोवा की है और दक्षिण भारत की सबसे लंबी तटरेखा अरुणाचल आंध्र प्रदेश की है, ठीक है, आंध्र प्रदेश की है। अगला है पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय पंचायती दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 24 अप्रैल को। क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे भी एक रीज़न है। देखिए पंचायती राज कब शुरू हुआ था पहले वो देख लेते हैं। ये शुरू हुआ था 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को, ठीक है, राजस्थान के नागौर जिले में पंचायती सिस्टम जो था वो शुरू किया गया था भारत में, ठीक है।
24 अप्रैल को यह दिवस इसीलिए मनाया जाता है क्योंकि 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को तिहत्तरवें संशोधन के द्वारा पंचायती राज को संवैधानिक दर्जा दिया गया था और इसे लेकर ग्यारहवीं अनुसूची को संविधान में जोड़ा गया था। इसीलिए 24 तारीख को संविधान में जोड़ने के लिए इसको राष्ट्रीय पंचायती दिवस मनाया जाता है। डायनामाइट का आविष्कार किसने किया था? तो डायनामाइट का आविष्कार किया था अल्फ्रेड नोबल ने। इन्हीं के नाम पर नोबेल प्राइज़ दिया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, कई बार क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि नोबेल जिनके नाम पर कि नोबेल प्राइज़ अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर दिए जाने वाला नोबेल प्राइज़ इन्होंने किसकी खोज की थी? ठीक है, कि नोबेल प्राइज़ जिनके नाम पे दिया जाता है इन्होंने किसकी खोज की थी? तो इन्होंने डायनामाइट बनाया था। चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? तो चार मीनार का निर्माण कराया था मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने। चार मीनार कहाँ स्थित है? यह हैदराबाद में स्थित है। पंद्रह सौ इक्यानवे में इन्होंने चार मीनार का निर्माण कराया था। अगला है, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत सभी को घर देने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत 2022 तक सभी को घर देने का लक्ष्य रखा गया है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में स्थित है। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कब पारित हुआ था? तो मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार जो था यह 1919 में पारित हुआ था। इसमें जो चेम्सफोर्ड है वह उस समय भारत के वॉइसरॉय थे और जो ये मॉन्टेग्यू हैं ये इंग्लैंड में भारत सचिव थे। एंटीबायोटिक पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? देखिए पेनिसिलिन क्या है, एक एंटीबायोटिक है, इसकी खोज की थी अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने। अगला क्वेश्चन है, फ्लिपकार्ट के संस्थापक कौन है? तो फ्लिपकार्ट के संस्थापक हैं सचिन बंसल और बिन्नी बंसल। ठीक है फ्रेंड्स, 2007 में इन्होंने फ्लिपकार्ट की स्थापना की थी। चार बाग गार्डन शैली भारत में किसने अपनाई थी? तो देखिए यहाँ पर चार ये भाग नहीं होगा, ये बाग होगा। ठीक है, चार बाग गार्डन शैली भारत में किसने अपनाई थी? तो यह शैली मुगलों के द्वारा अपनाई गई थी। बारदोली सत्याग्रह कब हुआ था? तो बारदोली सत्याग्रह 1928 में गुजरात में हुआ था। ठीक है, बढ़े हुए टैक्स के खिलाफ, जो कर उन्होंने बढ़ा दिया था उसके खिलाफ हुआ था। इसका नेतृत्व किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने और इन्होंने सफलतापूर्वक इस आंदोलन का नेतृत्व किया था। इसीलिए यहाँ की महिलाओं ने इनको सरदार की उपाधि दे दी थी बाय महात्मा गांधी। ठीक है, महात्मा गांधी के थ्रू। ठीक है, महिलाओं को वोट देने का अधिकार सर्वप्रथम किस देश ने दिया था? तो महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया था सबसे पहले न्यूजीलैंड ने। हम्बनटोटा पोर्ट किस देश में स्थित है? तो कई बार ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। हम्बनटोटा बंदरगाह जो है यह श्रीलंका में स्थित है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में कितने देश होते हैं? तो संयुक्त राष्ट्र के सुरक्षा परिषद में पंद्रह देश होते हैं, जिनमें से पाँच जो परमानेंट होते हैं और जो बाकी के दस होते हैं इनको क्षेत्र के आधार पर, क्षेत्रीय आधार पर इनको दो-दो साल के लिए चुना जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, पांच परमानेंट देश कौन है, कई बार ये भी पूछ लेता है। तो सबसे पहले आता है अमेरिका, ठीक है, यूएसए है, ठीक, एक रशिया आता है इसके अंदर, ब्रिटेन आता है, ठीक है, फ्रांस आता है और फिर चाइना आता है, ठीक है। तो ये पांच स्थायी देश हैं और दस इसमें टेम्परेरी होते हैं। तो कुल कितने देश हैं सुरक्षा परिषद में? पंद्रह। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम कब पारित हुआ था? तो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम जो था यह 2013 में पारित हुआ था। इलाहाबाद बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इलाहाबाद बैंक का मुख्यालय जो है यह कोलकाता में स्थित है। नीलगाय के लिए प्रसिद्ध गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो नीलगाय किस राष्ट्रीय उद्यान में पाई जाती है? तो वह है गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान। ये कहाँ स्थित है? छत्तीसगढ़ में। और इसी राष्ट्रीय उद्यान का पुराना नाम था संजय गांधी नेशनल पार्क, ठीक है फ्रेंड्स। अगला है हमारा 2000 के नोट पर किसका चित्र अंकित होता है? तो 2000 के नोट पर मंगलयान का चित्र बना हुआ होता है। ऐसे ही पचास पाँच सौ रुपये के नोट पर लाल किले का, दो सौ रुपये के नोट पर सांची के स्तूप का और सौ रुपये के नोट पर रानी की वेव का और पचास रुपये के नोट पर हम्पी का चित्र होता है और दस रुपये के नोट पर कोणार्क का सूर्य मंदिर होता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रगान का हिंदी रूप कब अपनाया गया था? तो ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान का हिंदी रूप अपनाया गया था, क्योंकि जो मूल राष्ट्रगान था वह बंगाली भाषा में लिखा गया था। किसे हरियाणा हरिकेन के नाम से जाना जाता है? तो भारत को पहला विश्व कप जिताने वाले क्रिकेट का कपिल देव को हरियाणा हरिकेन के नाम से जाना जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये था हमारा आज का भाग तीसवां जिसको हमने देखा, ठीक है। हमारी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज़ थी उसका भाग ये तीसवां था। तो आपको ये वीडियो अगर पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक करें, इसको शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friends.